है अलो दोस्तों वेलकम ट्यू राइट टेग रिव्यूज और अगर अभी तक आपने हमारे चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस सब्सक्राइब बटन पी कलिक करके आप चैनल comment को अब सब्सक्राइब और आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं एक wireless Bluetooth headphone की unboxing और review जैसे कि आप देख सकते हैं ये wireless Bluetooth headphone आता है Sony brand की तरफ से इसका model number है XB900N और इस पर आपको एक साल की warranty देखने को मिलती है जैसे कि यहां लिखा गया है extra base है इसमें XB के अगर हम बात करें तो Sony के जितने भी wireless Bluetooth headphone आते हैं XB का मतलब है extra base के category वाले वो headphone होते है इसके लावा इसमें आपको Google Assistant का support मिलता है Alexa built-in है इसमें already इस headphone में 30 गंटे का आपको इसमें playback time मिलेगा Bluetooth 5.0 का support है wireless headphone है और noise cancellation का feature भी इसमें आपको मिलता है अगर हम बात करें इसकी pricing की तो price आप यहाँ देख सकते हैं 16,990 रुपे का इस पे MRP दिया गया है लेकिन Amazon पे लगवग आपको यह 15-16,000 के बीच मिलता है और अगर हम बात करें box पे तो यहाँ पे लिखा गया है extra base जैसा कि मैंने आपको बताया पहले ही और दोनों ही Android और iPhone दोनों ही platform को सपोर्ट करता है तो चलिए दोस्तों फटा फट से इसको अंबॉक्स करते हैं और पहले देखते हैं इसके build quality को और उसके बाद हम चेक करेंगे इसके sound quality को दोस्तों हमने box open कर लिया है जैसा कि आप देख सकते हैं black color का यह box आपको देखने को मिलता है इसमें और कुछ इस तरीके से आपको इसको open करना है आप देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे sony connect app के बारे में बताये गया है जिसको आपको अपने phone में download करना है apple store से या फिर google play store से आप download कर सकते हैं और चलते हैं finally अपने headphone की तरफ बाइस आप headphone देखने में बहुत ही premium और बहुत ही light weight है अब देख सकते हो foldable headphone है जिस तरीके से आये थे फिलाल के लिए इसको हम यहाँ side में रखते हैं और देखते हैं box में क्या क्या है इसके लावा आपको box में आप देख सकते हो एक micro type c micro usb नहीं दोस्तों इसमें आपको मिलती है type c cable charging के लिए इसके लावा एक यह 3.5 mm का audio cable मिलता है आप इसको ऐसे wide headphone भी यूज कर सकते हैं कुछ booklets हैं इसमें user manual और इसके लावा इसमें आपको देखने को मिलता है एक carry pouch यह आप देख सकते हो अंदर से काफी soft material का बना हुआ है तो इस तरीक एक आपको इसमें box packing देखने को मिलती है इसको side रखते है और यह देखो भाई लोग यह है sony का headphone 16,000 रुपएगा अगर मैं बात करूँ इसके build quality की न तो एक तो मस्त बहुत light weight और यह जो padding देख रहे हो अपले दर कुशन पैडिंग जो है बहुत ही soft है बहुत ही soft cushion padding इसमें आपको देखने को मिलती है उपा की तरव आप देख सकते हो यह headband पे यह जो padding यहां दीगी है यह भी बहुत soft है और यहां पर आपको right left का marking देखने को मिल जाती है नीचे के अगर हम बात करो हैं यह आपको headphone jack देखने को मिलता है इसके लावा charging port यहां type button दिया गया है और यहां पर यह custom button दिया गया है जो कि आप sony connect app में जाके इसको use कर पाएंगे configure करने के बाद अगर हम मैं बात करों इसकी right side की हाँ यह right side का headband है यह जो panel है आपको touch panel मिलता है अभी मैं इसको connect करने के बाद आपको दिखाता हूं कि इसको आपको कैसे use करना ह build quality wise तो बहुत ही अच्छा है बहुत ही lightweight है और cushion की padding है बहुत soft है premium quality का बिलकुन headphone ही देखने में लगता है अगर आप इतने पैसे खर्च करते है तो बिलकुन worth it है इस headphone के लिए इसमें आपको Bluetooth के लावा एक NFC का support भी मिलता है तो दोस्तों इसको फटा फट से पहले connect करते है और फिर चेक करते हैं इसकी sound quality इसको connect करना बहुत ही easy है आपको power button को press करना है दो second के लिए यह pairing mode में on हो जाएगा उसके बाद आप अपने phone में device सर्च कीजिए यहाँ पर आप देख सकते है model मरा आगे है 9-9 900 और इस पर tap करके आप जो है इसको pair कर सकते हैं तो दोस्तों connect होते ही जो आप को मैं बता हूँ आप यहाँ देख पाएंगे आपको notification आएगा sony app download करने के लिए वह आप चाहे तो इसको बाद में कर सकते हैं आप आपको sound quality का कुछ आइडिया मिला होगा अगर मैं overall बात करूँ इसके sound quality की तो बहुत ही अच्छी sound quality है voice separation बहुत ही अच्छा है जैसे Indian users को पसंद होता है base पे इसमें काफी heavy है अच्छा base आपको इसमें देखने को मिलता है और low और mids भी अलग-अलग आपको अच्छे से सुनने को मिलते हैं पहनने में बहुत ही जादा comfortable है lightweight है आप आराम से इसको चार से पांच गंटे continue यूज कर सकते हैं इसमें battery life आपको मिलती है 30 गंटे की इसके अलावा आपको इसमें NFC का support भी मिलता है और जैसे कि आप यहां देख सकते हैं type C आपको इसमें मिल जाता है charging के लिए और headphone आप इसको as a wired headphone यूज कर सकते हैं यहां पर एक custom button दिया गया है जिससे कि आप noise cancellation on off कर सकते हैं ambient noise को control कर सकते हैं और Google Assistant और या फिर Alexa भी use कर सकते हैं इससे तो बहुत ही अच्छी build quality के साथ आता है 4.8 की इसको मैं rating देता हूँ अगर आप इसको buy करना चाहते हैं तो मैंने video के description में इसका link दिया है आप वहाँ से इसको जाके buy कर सकते हैं और इसके लावा अगर आप कुछ और जानना चाहते हैं इस headphone के बारे में तो आप video के comment section में अपने questions पूछ सकते हैं और इसी तरीके के और tech videos देखने के लिए आप हमारे channel को subscribe करें YouTube, Instagram पे हमें follow करें इन सभी के link वीडियो के description में मैंने दे दिया हैं तो आप जरूर हमें वहाँ follow करें ताकि आने वाले videos के update आपको मिलते रहें और finally एक ही word है 4.8 star out of 5 इस headphone को तो दोस्तों मिलते हैं next video में एक नए gadget के साथ